अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबका? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज हमारे किचन में सुबह सुबह गर्मा गर्म पराठे बन रहे हैं। हमने कहीं जाना था आ, किसी को मिलने के लिए और मैं बच्चों को रेडी कर रही थी तो अम्मी ने उतनी देर में जल्दी से नाश्ता बना दिया ताकि जब बच्चे रेडी होकर नीचे आएँ तो नाश्ता जो है वो रेडी हो। और पराठा मुझे तो वैसे भी अम्मी के हाथ का पसंद होता है। सारा दिन मैं बेशक कुकिंग करती रहूँ लेकिन नाश्ते में मुझे होता है कि पराठा अम्मी मुझे बना के दें। और उसके साथ ही जो अचार आपको नज़र आ रहा है ये मेरी खाला ने मुझे भेजा है बना के। बहुत मज़े का अचार है, आंवला, गाजर और लीमू का। बहुत बारीक चूरा चूरा करके जैसे ना बनाया हुआ है और बहुत मज़े का है ये। तो पराठे के साथ मैं ये खाऊंगी और अभी मैं आपको पराठे का जो क्रंच है ना वो भी चेक करवाती हूँ। अच्छा, हम सुबह सुबह आज तैयार होके जा रहे हैं अम्मी की FRIEND से मिलने के लिए। तो अम्मी की ये जो फ्रेंड है इनका नाम हाजरा आंटी है। तो ये हमारे घर कुछ अर्सा पहले रहने के लिए आई थी तीन चार दिनों के लिए और इनके साथ मैंने vlogs भी बनाए थे जो आप सबने बहुत पसंद किए थे। वो vlogs भी मैं इस वीडियो के नीचे लिंक कर दूँगी अगर आप वो देखना चाहें। तो हाजरा आंटी इधर हमारे घर के करीब ही रहती हैं, तकरीबन थर्टी मिनट की ड्राइव पे। तो काफ़ी अरसे से आंटी कह रही थी कि आप आएँ हमें मिलने के लिए, लेकिन बस आ, कुछ ऐसा टाइम ही नहीं सेट हो पा रहा था। तो आज हम उनसे मिलने के लिए जा रहे हैं क्योंकि आंटी ने फिर पाकिस्तान चले जाना है और आंटी बच्चों को भी बहुत मिस कर रही थी। वो जब हमारे घर रहने के लिए आई थी तो बच्चों की बहुत ज़्यादा उनके साथ दोस्ती हो गई थी। तो बच्चे भी आज बहुत खुश थे कि आज हम दादो से मिलने के लिए जा रहे हैं। अच्छा, मज़े की बात बताऊँ, अम्मी को हमने बताया था कि अम्मी उनका घर जो है ना हाजरा आंटी का, वो हमारे घर से करीब ही है। तो अम्मी के ज़हन में जिस तरह पाकिस्तान में हम कहते हैं कि घर से करीब है, इसका मतलब ये कि दो तीन गलियाँ छोड़ के होगा या फिर दस पंद्रह मिनट लगेंगे। तो आधा घंटा तकरीबन उनका घर दूर था हमसे, थर्टी मिनट्स की ड्राइव पे। और अगर ट्रैफिक जैम हो जाए तो फिर आपको पता ज़्यादा टाइम भी लग जाता है। तो अम्मी हमें बार बार पूछ रही थी कि तुम लोग तो कह रहे थे घर करीब है, ये तो बहुत दूर है, हम तो लगता है जैसे दूसरे शहर में आ गए हैं। तो हमारे लिए पच्चीस मिनट की ड्राइव, तीस मिनट की ड्राइव जो है वो भी करीब ही होता है। और मौसम भी आप देख सकते हैं, काफ़ी ठंड थी उस दिन।
वैसे तो यहाँ पे सारी सर्दियाँ ही सूरज नहीं निकलता, बहुत कम ही ऐसे दिन होते हैं जब सूरज निकलता है, लेकिन जो पाकिस्तान से आता है उसको ये चीज़ ज़्यादा फ़ील होती है, क्योंकि हमारे मुल्कों में सर्दी भी हो तब भी सूरज निकलता है। कुछ दिन ही ऐसे होते हैं सर्दियों में जब सूरज ना निकले। तो हमें तो यहाँ पे सर्दियों में आदत हो जाती है सूरज ना देखने की, और मुझे लगता है कि जब सूरज नहीं निकलता ना तो तभी ज़्यादा एंग्जाइटी भी होती है और उदासी भी इंसान को होती है। इसलिए बहुत सारे लोगों को सर्दियों में एंग्जाइटी का प्रॉब्लम हो जाता है या डिप्रेशन सा होने लग जाता है। तो पाकिस्तान से जो आते हैं ना हमारे बड़े बुज़ुर्ग, उनका आके यहाँ पे बाहर के मुल्कों में दिल ज़रा मुश्किल से ही लगता है। एक तो ये कि यहाँ के घर जो हैं थोड़े बेशक हाउसेस भी हैं तो थोड़े छोटे होते हैं पाकिस्तान की निस्बत। हमारे कल्चर वहाँ का ज़रा और तरह का है ना, हमारे खुले खुले सहन होते हैं और हर गली कोने पे दुकान बनी होती है और पास पास हर चीज़ अवेलेबल होती है। फिर कोई सब्ज़ी वाला आ रहा है, कोई रिक्शे वाला आ रहा है, तो शोर शराबा रहता है। तो एक एक तरह से वो थोड़ा और तरह का कल्चर है हमारा। यहाँ पे घरों के अंदर ही ज़्यादातर रहते हैं लोग, कोई सहन वगैरह नहीं है जहाँ पे बैठ सकें। गार्डन्स बेशक हैं, लेकिन सर्दियों में आप वहाँ बिल्कुल नहीं बैठ सकते, इतनी तेज़ ठंडी हवा होती है। पाकिस्तान में यह है कि सर्दी भी हो तो धूप निकली हो तो आप बाहर बैठ सकते हैं सहन में। तो यहाँ पे फिर जो बुज़ुर्ग लोग आते हैं उनका अमूमन दिल नहीं लगता, या ये हो कि जो बच्चे हैं जिनके पास आए हैं वो उनके साथ इतना उनको इन्वॉल्व रखें हर चीज़ के अंदर तो उनका दिल लग सकता है, या बच्चे हों छोटे घर में तो तब माँ बाप का दिल लग जाता है, वरना ज़्यादातर जो लोग आते हैं उनका दिल नहीं लगता यहाँ पे। और यहाँ पे बहुत सारी फैमिलीज़ ऐसी हैं जिसमें हस्बैंड और वाइफ दोनों जॉब करते हैं, तो माँ बाप अगर आते भी हैं पाकिस्तान से, इंडिया से, तो दोनों मियाँ बीवी जॉब पे चले जाते हैं, वो सारा दिन बेचारे कैद हो जाते हैं घर के अंदर ही, तो काफ़ी मुश्किल हो जाती है जो बड़ी उम्र के लोग हैं ना उनके लिए, क्योंकि ज़ुबान भी इतनी नहीं आती होती अक्सर लोगों को, तो बाहर निकल के भी उनको कोई इस तरह से कोई अपनी इंटरेस्ट की चीज़ जो है वो नहीं मिलती।
अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक हो?
अच्छा मेरे को मेरे बेटे आ गए। अच्छा मेरे को ओए होए ओए साथ खेलना वो आ नहीं
कहता मैं किसके साथ खेलूं?
बे, बेबी के साथ खेल बेबी आ आ खेलो भाई के साथ।
बेबी इधर आओ खेलो। हाँ किसके साथ?
कहता कोई खिलौना दो, कहता है मुझे खेलने के लिए।
अच्छा दो ये बेबी इधर आओ खिलौने दो इसको खिलौने दो खेले।
बेबी खिलौने आ, आ गए। बे, भाई को खिलौने दो खेले। बे, भाई को खिलौने दो खेले।
निकालो इधर से खिलौने।
हाँ?
मुझे पता है।
हाँ, पता है वो, वो खिलौने निकालो। हैं?
वो देखो, वो देख खिलौने निकाल के दो ना बेबी।
वो
ले आओ।
काफ़ी देर आंटी से गपशप होती रही, तो आंटी भी काफ़ी खुश थी कि वो वापस जा रही हैं पाकिस्तान। और आंटी कह रही थी शुक्र है मैं जाऊंगी वहाँ पे जाके छत पे बैठ के कम से कम धूप तो सेकूंगी ना। <laughs> तो मुझे उनकी बात सुन के काफ़ी हंसी आई कि बड़ों की ना अपनी एक रूटीन होती है, तो वो जब अपनी रूटीन से हट जाते हैं ना तो उनको उसमें एडजस्ट होने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है। आंटी से मुलाकात हो गई, अब हम चलते हैं घर वापस। जब से ये पेंडेमिक शुरू हुआ है ना तो थोड़ा बहुत भी किसी के साथ मिलना मिलाना हो जाए ना तो बड़ा मज़ा आता है, नहीं तो वही एक घर की रूटीन रहती है हमेशा। तो कोई आ जाए या हम किसी से मिलने चले जाएं तो थोड़े से रूटीन से हट के ज़रा इंसान फ्रेश हो जाता है और टाइम गुजरने का पता भी नहीं चलता। तो ये थी आज की वीडियो, उम्मीद है आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट अच्छा लग रहा है तो मेरी videos अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल इस टाइम आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा होगा। मैं आपसे मिलूँगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।